तो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं आधुनिक बिहार का इतिहास। इससे पहले इसी पुस्तक से EduTeria का समग्र ये बिहार जो है, इससे हम लोगों ने प्राचीन बिहार, मध्यकालीन बिहार को हमने अच्छे से किया है और साथ में हम लोगों ने एमसीक्यू की बात करेंगे तो इम्तियाज अहमद से हमने एमसीक्यू को भी पूरा किया है। ठीक है, आज हम लोग आधुनिक बिहार शुरुआत करने वाले हैं, जो कि पहला टॉपिक जो होगा यूरोपीय कंपनियों का आगमन, जनजातीय विद्रोह, अठारह की क्रांति और बिहार, जनजातीय आंदोलन और बिहार, और साथ में पृथक बिहार का गठन के बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं आज कहाँ तक कर पाते हैं। तो सबसे पहले आप देखोगे से बिहार में आने वाले जो सबसे पहले कौन थे, यूरोपियन कंपनी में सबसे पहले कौन थे जो सबसे पहले बिहार आया, तो जाहिर सी बात है जो भारत आया वही बिहार भी आया। ठीक है, तो पुर्तगाली थे। तो बिहार में सर्वप्रथम यूरोपीय कंपनियों में कौन आया तो क्या बताएंगे, पुर्तगाली आए। ठीक है, जब पुर्तगाली आते, जब पुर्तगाली जब यहाँ पे आए थे तो कैसे आते थे, वो डायरेक्ट बिहार नहीं आते थे। ठीक है, वो जो थे उनका व्यापारिक केंद्र जो था हुगली में था, और हुगली से पटना नाव के द्वारा व्यापार करते थे। ठीक है, मतलब हुगली नदी का आप देखोगे तो इससे तो कनेक्शन है नहीं गंगा से, तो हुगली से गंगा व्यापार करते थे और नाव के द्वारा क्या होते थे, बिहार वो आते थे। और जब बिहार आते थे तो पटना से सोरा, सूती वस्त्र, चीनी मिट्टी के बर्तन में मसाले आदि प्राप्त करते थे। ठीक है, तो बिहार में वो क्या करते थे, पटना से सोरा लेते थे, सूती वस्त्र लेते थे, चीनी मिट्टी लेते थे और मसाले वगैरह का व्यापार ये लोग करते थे। तो मुख्यतः जो बिहार आने वाला पहला यूरोपीय कंपनी की बात करेंगे तो कौन हो जाएंगे, पुर्तगाली। डच, जिसको हम लोग हॉलैंड भी, सोरा बारूद बनता था इससे।
सर ये सोडा क्या होता है?
ठीक है, सोरा साल्ट पीटर बोलते हैं इसको। ठीक है, यह युद्ध में बारूद के तौर पर प्रयोग होता था, विस्फोटक पदार्थ बनाने में इसका प्रयोग करते थे। ठीक है, साल्ट पीटर बिहार इसका सबसे बड़ा केंद्र था। इसको लेकर बिहार में एक विद्रोह हुआ था जिसको हम लोग नोनिया विद्रोह के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो नोनिया विद्रोह का कारण जो था सोरा ही था, इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, कभी कभी प्रश्न पूछा भी जाता है। ठीक है, चलिए उसके बाद हम बात करेंगे तो ध्यान में रखना है तो डच, जिसको हम लोग हॉलैंड बोलते थे या फिर नीदरलैंड भी कहते हैं। ठीक है, तो पटना में सबसे पहले व्यवस्थित व्यापारिक कोठी डचों ने स्थापित की। ठीक है, ध्यान में रखना है। तो पटना में सबसे पहले व्यवस्थित व्यापारिक कोठी की बात करेंगे तो किसने स्थापित की, तो डचों ने स्थापित की। ठीक है, किसने स्थापित की, तो ध्यान में रखना है डचों ने स्थापित की, इसको आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, सोलह सौ बत्तीस में पटना में कहाँ पे, तो पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत में डचों ने अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया। और डचों की अभिरुचि सूती वस्त्र सोरा आदि में थी। ठीक है, तो अगर प्रश्न पूछा जाएगा पटना में सबसे पहले व्यापारिक कोठी किसने स्थापित की तो क्या बताएंगे, तो डचों ने स्थापित की। किसने स्थापित की, तो डचों ने स्थापित की है, ये भी आपको ध्यान में रखना। और कब स्थापित की तो तारीख भी आप याद रखेंगे सोलह सौ बत्तीस। कब स्थापित की, सोलह सौ बत्तीस में स्थापित की। और पटना में कहाँ पे किया तो ध्यान में रखना है, पटना में पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत। ठीक है, तो पटना कॉलेज जो भी आप देख रहे हो, पटना कॉलेज की स्थापना कब हुई थी बताएगा कोई, कब हुई थी पटना कॉलेज की स्थापना?
अठारह सौ तिरसठ में।
अठारह सौ या
हाँ ठीक है, सोलह सौ चौसठ किसका आवाज है ये? ठीक है, अठारह में पटना कॉलेज की स्थापना हुई थी, ठीक है। अगर पटना यूनिवर्सिटी अगर पूछा जाएगा तो उन्नीस सौ सत्रह होगा, ठीक है। तो ये पटना कॉलेज का जो उत्तरी इमारत जो था वहां पे डचों ने अपना पहला व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था। और डच जो थे यहाँ से क्या व्यापार करते थे? तो सूती वस्त्र, सोरा इत्यादि का व्यापार करते थे, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे देखेंगे अंग्रेज, ठीक है। आप यहाँ पे देखोगे अंग्रेजों ने दो बार फैक्ट्री स्थापित की लेकिन उसको सफलता नहीं मिली, ठीक है। पहला बार तो उसने सफल कब उन्हें स्थापित करने की कोशिश की थी तो 1620 में, ठीक है। तो अंग्रेजों ने 1620 में पटना के आलमगंज में, ये जगह इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है अंग्रेजों ने सबसे पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की, तो पटना के आलमगंज में अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था, लेकिन वह 1621 में बंद हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले कब किया था तो क्या बताएंगे, कब किया था? तो 1620
सोलह सौ बीस।
सोलह सौ उन्नीस
में किया था, ठीक है, लेकिन ये चल नहीं पाया, ठीक है। क्या होता है, बंद हो जाता है। और कहां पर स्थापित किया था तो क्या बताएंगे,
आलमगंज।
आलमगंज पटना।
आलम
आलमगंज में, ठीक है। लेकिन अगर उसका वास्तविक सफलता अगर पूछा जाएगा, उन्हें व्यापारिक केंद्र स्थापित करने में बिहार में वास्तविक सफलता कब मिली, तो सोलह सौ इक्यावन याद रखेंगे। क्या याद रखेंगे? तो सोलह सौ इक्यावन क्या है आपको याद रखना है, सोलह सौ इक्यावन में उसको वास्तविक सफलता मिली।
सोलह सौ इक्यावन।
कारण क्या था, एक ब्रिटिश था जिसका नाम था पीटर मुंडी, सोलह सौ बत्तीस में बिहार आया था, उसने व्यापार की संभावनाएं देखी, डच कंपनी को व्यापार करते हुए देखा, क्योंकि डच कंपनी तो स्थापित थी यहाँ पे, तो इसी से प्रेरित होकर अंग्रेजों ने भी बिहार में व्यापार को प्राथमिकता दी। तो पहला बार असफल हुआ और दूसरा बार सफल हुआ, ठीक है। तो पहला बार की बात करेंगे कब स्थापित किया गया था, तो क्या बताएंगे, सोलह सौ
बीस।
बीस में, ठीक है। और पुनः कब स्थापित किया गया, पूरी तरीके से सफल कब हो गया, तो क्या बताएंगे, सोलह सौ इक्यावन में, ठीक है।
सोलह सौ बावन।
तो इसको आपको ध्यान में रखना है, सोलह सौ इक्यावन ध्यान में रखिएगा, काफी अधिक महत्वपूर्ण है, भूलेंगे नहीं इसको, ठीक है। प्रश्न आते हैं यहाँ से, ठीक है। सोलह सौ बीस और सोलह सौ इक्यावन कहाँ पे स्थापित किया गया, तो सोलह सौ बीस में आलमगंज में, ठीक है। और ये सोलह सौ इक्यावन वाला जो था, इक्यावन वाला जो कारखाना कहाँ पे था वो देखिएगा, तो अंग्रेजों के द्वारा स्थापित फैक्ट्री वर्तमान में, ठीक है, गुलजार बाग में था, ठीक है।
गुलजार बाग में था सर।
गुलजार बाग में जाएंगे तो गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस एवं सर्वे कार्यालय के रूप में अभी भी कार्यरत है, ठीक है। तो यही उसका अंग्रेजों के द्वारा जो स्थापित कारखाना था, ठीक है। कहाँ पे है? पहले तो आलमगंज में और उसके बाद ध्यान में रखना है गुलजार बाग में। गुलजार बाग में पटना स्थित गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस एवं सर्वे का जो कार्यालय जो है वही जो था इसका कारखाना हुआ करता है, ठीक है। अब आते हैं डेनिश, जिसको डेन कंपनी भी हम लोग कहते थे। डेनिश कंपनी ने सत्रह सौ चौहत्तर में पटना सिटी के नेपाली कोठी के समीप अपनी फैक्ट्री स्थापित की। जगह सबका बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बताना डेनिश कंपनी ने पटना में जो फैक्ट्री स्थापित की किस स्थान पर स्थापित की, तो क्या बताएंगे, किस स्थान पर स्थापित किया गया, तो ध्यान में रखना है, तो कौन सा, नेपाली कोठी, ठीक है।
नेपाली
नेपाली कोठी में कब स्थापित किया गया, तो सेवनटीन हंड्रेड सेवेंटी फोर में, ठीक है, स्थापित किया गया नेपाली कोठी में, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। मुगल शासक फर्रुखसियर की बात करेंगे तो तेरह सौ तेरह से सॉरी सत्रह सौ तेरह से उन्नीस का समय काल है इसका। तो सत्रह सौ सत्तर में अंग्रेजों को भारत में कहीं भी व्यापार करने एवं सिक्के प्रयोग करने की मान्यता दी गई थी। इस घटना को ईस्ट इंडिया कंपनी का क्या बोलते हैं, तो क्या बताएंगे, तो इसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है।
ना
क्या कहते हैं इसको ईस्ट इंडिया कंपनी का? ईस्ट इंडिया कंपनी को मैग्ना कहता, कहते हैं, ठीक है। हाँ, ये फर्रुखसियर के द्वारा दिया गया था, ध्यान में रखना है, काफी अधिक महत्वपूर्ण है, प्रश्न पूछा भी जाता है। तो यहाँ पे मैंने दो तीन चीजें बताई। तो सबसे पहले बिहार आने वाला अगर पूछेंगे यूरोपीय कंपनियों में कौन था तो क्या बताएंगे? तो फर्स्ट यूरोपियन कंपनी था पुर्तगाल था, ठीक
पुर्तगाली।
पुर्तगाली।
है, ध्यान में रखना पुर्तगाल थे। उसके बाद आते हैं डच आते हैं, जिसको हॉलैंड नीदरलैंड भी कहते हैं, ठीक है। और ये 1632 में पटना में अपना एक कारखाना स्थापित करते हैं, पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत था। और यहाँ पे देखेंगे उसका अंग्रेज, अंग्रेज की बात करेंगे 1620 में स्थापित करने का प्रयत्न करते हैं, लेकिन वो असफल हो जाता है। पूर्णतः इनको सफलता कब मिलती है तो क्या बताएंगे? तो 1651 में, ठीक है।
सोलह सौ इक्यावन।
और इनकी कारखाने कहाँ थी? तो शुरू में इन्होंने आलमगंज में स्थापित किया था, लेकिन जो इनकी सफलतम कारखाने की बात करेंगे तो गुलजारबाग पटना स्थित गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस एवं सर्वे कार्यालय था, ठीक है। डच की बात करेंगे तो ये भाई साहब 1774 में आते हैं, ध्यान में रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। और नेपाली कोठी के समीप अपनी फैक्ट्री का स्थापित करते हैं, ठीक है। मुगल शासक फर्रुखसियर का शासनकाल 1319 तक था। अंग्रेज, अंग्रेजों के लिए काफी अच्छा रहा क्योंकि उनको कहीं भी व्यापार करने की मान्यता दे दी थी। इसको ईस्ट इंडिया कंपनी का क्या बोलते हैं? तो मैग्ना कार्टा कहते हैं, इसको भी आपको ध्यान में रखना। अब आते हैं बंगाल, बिहार एवं अंग्रेज, ठीक है। मेनली जो है हमको ब्रिटिश को ही फोकस करके पढ़ना है, ठीक है। तो अंग्रेजी कंपनी को 1717 में व्यापारिक अधिकार प्राप्त हो गया था। दूसरी ओर मुगल सम्राट फर्रुखसियर को 1770 में मुर्शिद कुली खान को, ठीक है, बंगाल का सूबेदार बनाया गया, ठीक है। तो फर्रुखसियर के द्वारा बंगाल का सूबेदार किसे बनाया गया था क्या बताएंगे? मुर्शिद कुली खान, ठीक है, ध्यान में रखना है, काफी इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है।
कुली खान।
और मुर्शिद कुली खान को बंगाल का सूबेदार बनाया गया। 1719 ईस्वी में उसे उड़ीसा की सूबेदारी भी दी गई, ठीक है। तो बंगाल और उड़ीसा के सूबेदारी मुर्शिद इसके द्वारा, फर्रुखसियर के द्वारा किसे दिया गया था? तो मुर्शिद कुली खान को दिया गया था, ठीक है, ध्यान में रखना। अब यहाँ पे कुछ चीजें होती, कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, उसका आपको ध्यान में रखना है। मुर्शिद कुली खान के बाद उसका जो उत्तराधिकारी उसका नाम था सुजाउद्दीन, ठीक है। सुजाउद्दीन की बात करेंगे 1707 में क्या होता, बंगाल का नवाब बना, ठीक है। तो बंगाल का नवाब कौन बनेगा? सुजाउद्दीन बनेगा, ठीक है। और सुजाउद्दीन जो बनता है ना, तो सुजाउद्दीन से एक बात करेंगे, सुजाउद्दीन से एक गलती होती है जो कि आगे चल के उसके लिए भी दिक्कतें रहेगी। 1733 में बिहार प्रदेश का आ, उसने 1733 में बिहार का प्रदेश भी उसके अधीन हो गया। 1733 में अलीवर्दी खान को बिहार का उप उप सूबेदार नियुक्त किया गया, ठीक है। तो किसके द्वारा बिहार का उप सूबेदार, ठीक है, अलीवर्दी खान को नियुक्त किया गया तो क्या बताएंगे? तो सुजाउद्दीन के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा? सुजाउद्दीन के द्वारा, ठीक है। सुजाउद्दीन की बात करेंगे किसका सक्सेसर था तो क्या बताएंगे? किसका? मुर्शिद कुली खान का, ठीक है, बिल्कुल मुर्शिद कुली खान का क्या था?
कुली खान।
सक्सेसर था, ठीक है। और बात करेंगे सत्रह सौ उनचालीस में सरफराज खान बंगाल का नाम है। ये सरफराज खान का नाम काफी इंपॉर्टेंट था, ठीक है, क्योंकि ये अयोग्य शासक था, ठीक है। तो सरफराज खान जो था आगे चल के बंगाल का नवाब बना, ध्यान में रखना। सबसे पहले मुर्शिद कुली खान, मुर्शिद कुली के बाद खान के बाद सुजाउद्दीन, और सुजाउद्दीन के बाद सरफराज खान, ठीक है। अयोग्य शासक था, अच्छा शासक नहीं था, इसलिए अलीवर्दी खान जो था इसको परास्त करता है एक लड़ाई में और बंगाल को हथिया लेता है, ठीक है। तो ये लड़ाई जो होती है इसको बैटल ऑफ गिरिया के नाम से जानते हैं, ठीक है। फिर गिरिया के युद्ध के नाम से जानते हैं।
एग्जाम में काफी बार प्रश्न पूछा हुआ है, सत्रह सौ चालीस में, सत्रह सौ चालीस, सत्रह सौ उनचालीस, हाँ तारीख सही उनचालीस होगा, ठीक है, एक बार देख लेना, ठीक है। तो एक गिरिया का युद्ध होता, हम्म ठीक है, तो गिरिया का युद्ध होता है, उसमें क्या होता है, उसको पराजित करता है और खुद मतलब बंगाल का नवाब बन गया था।
चालीस।
सत्रह सौ चालीस से अलीवर्दी खान का काल आएगा, ये सत्रह सौ चालीस में जब बनता है ये पंद्रह वर्षों तक रहेगा, चलिए सोलह वर्षों तक रहेगा, सत्रह सौ छप्पन तक रहेगा। कब तक रहेगा अलीवर्दी खान? तो सत्रह सौ छप्पन तक रहेगा अलीवर्दी खान, ठीक है। क्रोनोलॉजी समझ में आ रहा है ना? अलीवर्दी खान ने बंगाल पर अधिकार कब कर लिया, तो क्या बताएंगे, ठीक है, तो सत्रह सौ चालीस में कर लिया, ठीक है।
सत्रह सौ चालीस
ध्यान सत्रह सौ चालीस में उसने बंगाल पे क्या किया, अधिकार कर लिया, ठीक है। उसने मुगलों को, मुगलों से हटकर स्वतंत्र सत्ता चलाना प्रारंभ किया। और तब व्यापारिक हितों के लिए नवाब एवं अंग्रेजों के बीच संघर्ष जो था स्वाभाविक था, क्योंकि इसने मुगलों को एक मुश्त राशि दे दी थी, साफ हमसे इतना पैसा ले लो, ठीक है, और मुझे पूरी तरीके से मतलब क्या करो, व्यापार कर, मुझे अपना सत्ता चलाने का मतलब अधिकार दो, ठीक है। तो मुगलों ने भी मान ली थी, ठीक है, ध्यान में रखना। अब यहाँ पे डायरेक्ट जो फेसअप जो होगा किसके किसके बीच में होगा, तो मुर्शिद कुली, सॉरी अलीवर्दी खान और किसके बीच में होगा, तो ब्रिटिश के बीच में होगा, ठीक है। <clears throat> लेकिन अलीवर्दी खान एक्सपीरियंस थे, तजुर्बा था उनको, तो, तो झेल रहे तो जानते थे कंपनी कितनी अधिक खतरनाक है, लेकिन उसका जो नाती जो था वो झेल नहीं पाया, ठीक है। अलीवर्दी खान का कोई पुत्र नहीं था, ध्यान में रखना है, ठीक है। अलीवर्दी खान का <coughs> कोई पुत्र नहीं था, ठीक है। सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद उसका नाती सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। सिराजुद्दौला अलीवर्दी खान का सबसे छोटी पुत्री का पुत्र था, ठीक है, ध्यान में रखना है। और उसके बाद ध्यान में रखना है, सिराजुद्दौला का नवाब बनने से उसके अन्य दामाद ढाका एवं पूर्णिया के उपनवाब नाराज थे। तो अन्य अन्य जो दामाद जो थे, जैसे ढाका एवं पूर्णिया के जो उपनवाब जो थे, उनसे काफी अधिक नाराज थे, ठीक है, ध्यान रखना। तो सिराजुद्दौला एवं कंपनी के बीच में पहला संघर्ष की बात करेंगे तो चार जून सत्रह सौ छप्पन को कासिम बाजार में हुआ, ठीक है। कासिम बाजार बंगाल में पड़ता है। और सोलह जून सत्रह सौ छप्पन को कलकत्ता पर अधिकार कर लिया गया। अंग्रेज अधिकारी रोजर ड्रेक को कलकत्ता छोड़ना पड़ा। सिराजुद्दौला ने कलकत्ता के फोर्ट विलियम पर अधिकार कर लिया तथा कलकत्ता का नाम बदलकर अलीनगर रख दिया, ठीक है। और यही जो संधि होती है इसको अलीनगर के संधि के नाम से भी जानते हैं, जो कि सत्रह सौ, ठीक है, अलीनगर की संधि कब होती है?
में।
सत्रह सौ संतावन में होती है, ठीक है। कब होती है? आगे चल के संधि होती है सत्रह सौ संतावन में चलती होती है। इस किताब में I think गलती दी है, उन्नीस सौ संतावन लिखा रहता है, ठीक है। तो सत्रह सौ संतावन ईस्वी में एक संधि होती है, इसको अलीनगर के संधि के नाम से जानते हैं, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहला संघर्ष जो होता है सिराजुद्दौला और ब्रिटिश के बीच में सत्रह सौ छप्पन में होता है, कासिम बाजार को लेकर होता है। सोलह जून सत्रह सौ छप्पन को कलकत्ता पर अधिकार किया सिराजुद्दौला की सेना ने। और उसके बाद क्या होता है, अंग्रेज अधिकारी रोजर ड्रेक जो था, उस समय जो अंग्रेज अधिकारी जो था उसको कोलकाता छोड़ना पड़ा। सिराजुद्दौला ने कोलकाता के जो फोर्ट विलियम जो था कलकत्ता के उस पर अधिकार कर लिया तथा कलकत्ता का नाम बदल कर क्या रख दिया, ठीक है, तो अलीनगर कर दिया। क्या कर दिया? अलीनगर कर दिया, ठीक है। इसी संघर्ष के क्रम में काल कोटनी की घटना, ध्यान में, इसी संघर्ष के क्रम में काल कोटली की घटना को हॉलवेल ने प्रचलित किया। हॉलवेल की बात करेंगे, ब्रिटिश सेना में अधिकारी था, पेशा से ये डॉक्टर था, ठीक है। तो जो 146 लोगों को जो बंदी जो बनाया गया था, कितने लोग थे? 146 लोग जो थे, उसमें से ये भी एक था, ठीक है। इसके अनुसार ये भी एक था, इसको आपको ध्यान में रखना। तो हॉलवेल के अनुसार क्या था, 20 जून तारीख कौन सी थी? 20 जून 1756 को कलकत्ता में काल कोठरी, जिसको ब्लैक होल कहते हैं, ठीक है। तो ब्लैक होल की घटना हुई, उसके अनुसार सिराजुद्दौला द्वारा 146 अंग्रेज कैदियों को 18 फीट लंबे और 14 फीट चौड़े कमरे में बंद कर दिया गया। तेईस जून को कैमरे कमरे को खोलने पे, मतलब तीन दिन के बाद कमरा को खोला गया तो उसमें से केवल तेईस व्यक्ति ही जीवित बचे, ठीक है। मतलब 123 व्यक्तियों के दम घुटने से क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी, ठीक है। इस घटना के बाद क्लाइव ने कलकत्ता पर अधिकार कर लिया 9 फरवरी, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन को। ध्यान में रखना कौन सी संधि होती है, अलीनगर की संधि के लिए सिराजुद्दौला को विवश कर दिया गया। तो ये चीजें समझ में आई। मतलब सबसे पहले ध्यान में रखना है क्या होता है, बैटल ऑफ गिरिया होता है, उसमें क्या होता है, सरफराज खान पराजित होता है, अलवर्दी सत्ता में आ जाता है, अलवर्दी खान 1740 में, और 1756 तक वो सत्ता में रहेंगे। 1756 में अलवर्दी खान का देहांत होता है और उसका जो नाती जो था, जो उसके सबसे छोटी लड़की का पुत्र था, तीन लड़कियां थी अलवर्दी खान के पास, ठीक है। तो सबसे छोटी लड़की जो थी वो उसका जो पुत्र जो था वो शासक बनता है, मतलब शासक नहीं नवाब बनता है। जब नवाब बनता है तो ब्रिटिश यहाँ पे अपना एक अलग ही मतलब पैरेलल गवर्नमेंट चलाते रहते, तो संघर्ष होना स्वाभाविक था। तो 4 जून सत्रह सौ छप्पन को, ठीक है, बहुत समझाने के बाद भी जब ब्रिटिश नहीं समझता है तो कासिम बाजार को ले, कासिम बाजार पर अटैक होता है। उसके बाद फोर्ट विलियम पे भी अधिकार कर लेते हैं। जब फोर्ट विलियम पर अधिकार करते हैं तो जिसके अधीन वो फोर्ट विलियम की सारी जिम्मेदारी थी उसका नाम था मेजर ड्रेक, उसको कलकत्ता छोड़कर भागना पड़ा और उसके बाद फोर्ट विलियम पर अधिकार कर लिया गया। सिराजुद्दौला ने क्या किया, कलकत्ता का नाम बदलकर अलीनगर कर दिया। और इसी के क्रम में क्या होता है, एक घटना घटती है जिसको ब्लैक होल की घटना कहते हैं, ठीक है। 20 जून सत्रह सौ छप्पन की तारीख थी। 146 अंग्रेज कैदियों को, ठीक है, ये अंग्रेज सेना था, सेना के मेंबर थे एक्चुअली में, अठारह फीट लंबे चौदह फीट चौड़े कमरे में बंद कर दिया गया। तीन दिन के बाद निकाला गया तो पता चला उसमें से मात्र 123 लोग ही मतलब क्या है जीवित रह पाए, ठीक है। ये यथा कथा जो कहानी जो है हॉलवेल के द्वारा ही मतलब प्रकाशित है, ठीक है। बाद में क्लाइव पहुंचता है, ठीक है, मद्रास की सेना पहुंचती है और अलीनगर के संधि करने पे सिराजुद्दौला को विवश किया जाता है। सिराजुद्दौला क्या करता है, उस संधि को स्वीकारता है, ठीक है। क्लाइव ने नवाब पर अली गली अलीनगर की संधि भंग करने का आरोप लगाया। आगे चल के क्या होता है, फिर भी बात नहीं बन पाती है और अलीनगर के संधि को भंग करने का इस पर आरोप लगाया जाता है। जिसके बाद तारीख जो था ध्यान में रखना है तेईस जून, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को अंग्रेजों एवं सिराजदौला के मध्य गंगा की सहायक नदी भागीरथी, ये नदी पूछ देता सब प्लासी की लड़ाई किस नदी के किनारे हुई थी, ध्यान में भागीरथी कौन सी नदी है, तो भागीरथी के किनारे जो होती है लड़ाई होती है भागीरथी नदी के किनारे, ठीक है। प्लासी की लड़ाई हुई। इस ग्राउंड का नाम प्लासी इसलिए था क्योंकि यहाँ पे पलास का पेड़ बहुत ज्यादा है, ठीक है, इसीलिए इसका नाम प्लासी रखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे लड़ाई में मीर जाफर जो कि नवाब का सेनापति था, ठीक है, और सिराजदौला का मौसा भी था, रायदुल्ला जो कि वहां का दीवान था, मानिक चंद की बात करेंगे प्रभारी अधिकारी था, अमीर चंद की बात करेंगे व्यापारी था, जगत सेठ की बात करेंगे बैंकर था, अंग्रेजों को साथ दिया, सबके सब जो दुश्मन थे। राय दुर्लभ की बात करेंगे, मानिक चंद की बात करेंगे, मीर जाफर की बात करेंगे, अमीर चंद की बात करेंगे, जगत सेठ की बात करेंगे, सबके सब ब्रिटिश से जाके मिल गए, ठीक है। लेकिन दो व्यक्ति जो थे उन्होंने काफी सपोर्ट किया, दोनों कश्मीरी थे, एक मीर मदान और मोहनलाल, ठीक है, ध्यान में रखना है। दोनों ने सिराजदौला की तरफ से युद्ध में भाग लिया, ठीक है। विश्वासघात के कारण ध्यान में गया सिराजदौला पराजित होता है और मीर जाफर के पुत्र मीरन के इशारे पर इसकी पटना में ही हत्या की जाती है, ठीक है। अगर पूछा जाए कि इसकी हत्या कहाँ पर हुई थी तो इसकी हत्या बिहार में ही हुआ था, सिराजदौला की हत्या बिहार में ही हुआ था, ठीक है। सिराजदौला के बाद मीर जाफर क्या बना, कठपुतली नवाब बना गया, ठीक है। और उसके बाद रॉबर्ट क्लाइव के बाद हॉलवेल की बात कर, हॉलवेल बंगाल का गवर्नर बना, ठीक है। तो क्लाइव के बाद जो था हॉलवेल जो था बंगाल का गवर्नर बना था, काफी चर्चित नाम हो गया था, इसने काफी वाहवाही बटोर ली थी। और उसने 1707 में मीर जाफर की जगह उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नवाब नवाब बनाया, क्योंकि जब मीर जाफर नवाब तो बन गया लेकिन उसको पता चला तो भाई साहब कुछ है नहीं इसमें, ठीक है, बस नाम का हूँ, कुछ भी है नहीं यहाँ पे, कुछ भी अवेलेबल नहीं है। जब होता था उतना पैसे की डिमांड कर देते थे ब्रिटिश, ठीक है, और रिसोर्सेस भी बहुत ही बुरे तरीके से प्रयोग कर रहे थे। तो मीर जाफर को लगने लगा सब तो मैं बहुत बुरा फंस गया हूँ, तो इसका भी मतभेद होने लगा ब्रिटिश के साथ। तो अंग्रेजों ने इसे हटाकर क्या किया, उसके दबाव मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया, ठीक है। तो सबसे पहले सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला के बाद मीर कासिम, मीर सॉरी सिराजुद्दौला के बाद मीर जाफर, मीर जाफर के बाद मीर कासिम और फिर मीर जाफर, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। मीर कासिम ने अंग्रेजों के हस्तक्षेप को कम करने के उद्देश्य से अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से क्या किया, अब ये राजधानी अपना परिवर्तन करेगा, मुर्शिदाबाद से राजधानी उठा के कहाँ ले जाएगा, तो बिहार के मुंगेर में हस्तांतरित कर देगा, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि यहाँ पे क्या कर अंग्रेजों के द्वारा दस्तखत के दुरुपयोग हो रहा था, ठीक है, क्योंकि दस्तखत का जो अधिकार जो था, साइन का करने का अधिकार जो था, दस्तखत का अधिकार कंपनी के कंपनी को दिया गया था, मतलब कंपनी अपने व्यापार के लिए कर सकते थे, लेकिन कंपनी के जो बड़े अधिकारी जो थे वो दस्तखत का दुरुपयोग कर रहे थे और व्यक्तिगत व्यापार भी कर रहे थे, ठीक है। तो इसके लेकर सिराज, इसके पास क्या नाम है इसका, मीर कासिम के पास हमेशा मतलब क्या होता था, जो भारतीय व्यापारी जो थे वो मतलब शिकायत करते थे से हम लोग तो टैक्स देते हैं, ऐसा क्यों हो रहा है, आप व्यक्तिगत व्यापार तो नहीं होना चाहिए। तो मीर कासिम ने एक चाल चला। मीर कासिम बोला चलो ठीक है, ठीक है, अंग्रेज जो है ना इसका व्यापार का दुरुपयोग कर रहे हैं ना, चलो क्या करते हैं पूरा ट्रेड फ्री ही कर देते हैं। जब पूरा ट्रेड फ्री करने से क्या हुआ, तो ब्रिटिश का ट्रेड फ्री है तो भारतीयों का भी ट्रेड फ्री हो गया, तो आप कंपटीशन तो क्या हो गया, बढ़ गया। पहले टैक्स किनको देना पड़ता था, तो पहले टैक्स भारतीयों को देना पड़ता था, ब्रिटिश के लिए पूरी तरीके से फ्री था। अब जाके भारतीय के लिए भी फ्री हो गया, ब्रिटिश के लिए भी फ्री हो गया। तो इस बात से अंग्रेज जो थे काफी अधिक नाराज हो गए, ठीक है। तो इनके साथ में इनका संबंध क्या हो गया, खराब हो गया। अंग्रेजों द्वारा दस्तखत के दुरुपयोग के कारण उसे स्थानीय व्यापारियों पर से करों को समाप्त कर दिया। इससे ब्रिटिश व्यापारियों को परेशानी होने लगी। उसने सेना को आधुनिक रूप से प्रशिक्षित करने के लिए, ये नाम काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, गुर्गिन खान नामक अर्मेनियाई व्यक्ति को रखा था, ठीक है। तो गुर्गिन खान ध्यान में रखना, काफी इंपॉर्टेंट नाम है, एक अर्मेनियाई व्यक्ति था, इसको रखा था ताकि सेना को आधुनिक बनाया जाए, ठीक है। जब ये बात पता चलता है ब्रिटिश को, मीर कासिम अपना सेना का मॉडर्नाइज कर रहा तो उसको काफी अधिक दिक्कतें होने लगती है, क्योंकि रीजन सिंपल था, तो कहीं ना कहीं सेना का प्रयोग कहाँ करेगा, तो इन फ्यूचर ब्रिटिश के ब्रिटिश के खिलाफ ही हो सकता है, ठीक है। दूसरी ओर ने बिहार, दूसरी ओर मीर कासिम ने, ठीक है, बिहार के नायब सूबेदार राम नारायण को पद से बर्खास्त करके उसकी हत्या करवा दी थी। तो राम नारायण काफी चर्चित है, बिहार का सूबेदार रहा, तो उसको पद से बर्खास्त भी, उसके पद से बर्खास्त भी करता है और साथ में उसकी हत्या भी करवा दी थी, क्योंकि वो बिहार के आय और व्यय का ब्यौरा देने के लिए तैयार नहीं था, ठीक है। तो इससे क्या होता है, तो मीर कासिम के साथ किसका संबंध खराब हो जाएगा, ठीक है, यहाँ किसका संबंध खराब हो जाएगा, तो
अंग्रेजों का।
अंग्रेजों का, ठीक है। अब यहाँ से bpsc ने प्रश्न क्या पूछा इस बार टीचर के एग्जाम में, इस बार टीचर के एग्जाम में पूछा है कि मीर कासिम जो था ना पटना मास केयर, ठीक है, पटना मास, पटना नरसंहार के रूप में एक काफी चर्चित है, उसे पूछा था उस समय जब पटना नरसंहार से संबंधित है घटना, उस समय ना पटना फैक्ट्री का अधिकारी कौन था, ठीक है,
विलियम एलिस।
यहाँ पे एलिस नाम था, ठीक है, उसका नाम था एजेंट एलिस ने आ, हाँ बिल्कुल इसका ध्यान में रखना, ये प्रश्न इस बार पूछा गया आई थिंक किसी टीचर बना बला एग्जाम में था, ठीक है। तो मीर कासिम के व्यवहार से नाराज होकर 24 जून सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी को अंग्रेज एजेंट एलिस ने पटना पर अधिकार कर लिया। मीर कासिम ने पटना पर अभियान करके एलिस की हत्या करवा दी, ठीक है, ध्यान में रखना। और यहाँ पे जो इनका मदद जो कर रहा था ना फ्रांसीसी कर रहा था, एक लाइन में खड़ा करवा के, ठीक है, एक लाइन में खड़ा करवा के ब्रिटिश अधिकारियों की हत्या की गई थी, ठीक है। इसको पटना नरसंहार फिर पटना मास्कर के नाम से भी जानते हैं, गूगल करेंगे तो मिल जाएंगे, ठीक है। इस घटना को पटना हत्याकांड के रूप में जाना जाता है। इसके बाद मीर कासिम की जगह पुनः मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया, ठीक है। तो फिर से ब्रिटिश के द्वारा किसको नवाब बना दिया गया, तो पुनः मतलब ध्यान में रखना है, तो किसको नवाब बना दिया गया, तो मीर जाफर को नवाब बना दिया गया, ध्यान बिल्कुल ठीक है।
मी क्या?
तो पहले मीर कासिम, और फिर से सॉरी पहले मीर जाफर, फिर मीर कासिम, फिर मतलब मीर जाफर, ठीक है। इसके बाद मीर कासिम ने अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय से गठजोड़ किया। अब यहाँ पे ध्यान में रखना, जब मीर कासिम को जब उनके पद से जब हटा दिया गया तो सीजे भागे भागे कहाँ पहुंचा, तो शुजाउद्दौला के पास वो कहाँ पे पहुंचा, लखनऊ पहुंचा, ठीक है। और ऑलरेडी वहां पे जो था मुगल बादशाह जो था शाह आलम द्वितीय जो था वहां पे पहुंचा हुआ था, ठीक है। सब आपस में क्या करते हैं, संधि करते हैं, ट्रिपलेट मतलब त्रिगुट का निर्माण करते हैं, ठीक है, ब्रिटिश को हराने के लिए। तीनों की संयुक्त सेना बनती है। अगर पूछेगा तीनों का संयुक्त सेना का लीड कौन कर रहा था, तो शाह आलम द्वितीय लीड कर रहा था, ठीक है। ये तीन सेना जो थी ना, शाह आलम द्वितीय की सेना थी मुगल सेना, नवाब शुजाउद्दौला की सेना थी अवध की सेना थी, उसके बाद मीर कासिम का सेना जो था, बंगाल का नवाब तो उस समय नहीं था, तो कभी अगर प्रश्न पूछे बंगाल का नवाब था कि नहीं था, वो नहीं था उस समय, ठीक है। तीनों की संयुक्त सेना क्या होता है, अंग्रेजों के साथ हेक्टर मुंडो के नेतृत्व में 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ को बक्सर में लड़ती है। ध्यान में रखेंगे, बक्सर इंपॉर्टेंट जगह है, बिहार उत्तर प्रदेश के बीच का बॉर्डर भी का भी निर्माण करता है। घटना थी 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ को, इस युद्ध में संयुक्त हार हुई, ठीक है। और इस युद्ध के बाद आप देखोगे तो इस युद्ध के समय बंगाल का नवाब मीर जाफर था, जिसका दूसरा कार्यकाल था। तो कभी अगर पूछा जाएगा तो बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था, तो मीर कासिम कोई भी लोग नहीं करेंगे, गलत हो जाएगा। कौन था तो क्या बताएंगे, कौन था, मीर जाफर था, ठीक है, क्योंकि नवाब क्या था, बदल गया था, इसको आपको ध्यान रखना।
जाफर। मीर जाफर।
पूछेगा मुगल शासक कौन था, तो मुगल शासक ध्यान में रखेगा, क्या नाम था,
Shah Alam.
द्वितीय।
बिल्कुल ठीक है, तो इसका आपको ध्यान में रखना है। अब क्या होता है, ये सारी चीजें हो जाती है। तो 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ की दिन था, इलाहाबाद की संधि के तहत मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को 26 लाख रुपए वार्षिक, माइक बंद कीजिए, वार्षिक पेंशन के बदले ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा का दीवानी अधिकार देना पर। आप देखिएगा क्लाइव जो था वापस चला गया था, ठीक है। क्लाइव वहां पे काफी पैसा वगैरह लेके गया था, वहां पे काफी खुश था, काफी अच्छा लाइफ जी रहा था, बहुत बढ़िया लाइफ जी रहा था, ये सारी चीजें हो रही थी। लेकिन इसी बीच पता चलता है से भाई साहब इसने तो बिहार, बंगाल और सॉरी मुगल सम्राट, ठीक है, और साथ में अगर बात करेंगे बंगाल का नवाब, अगर मैं बात करूँ क्या नाम है इसका, अवध का नवाब, सबको एक साथ पराजित हो गया। तो इन लोगों ने पराजित तो कर दिया था, लेकिन इन लोगों के साथ राजनीतिक संधि किस प्रकार से करे इसका कोई आइडिया नहीं था। क्लाइव को इसमें महारत हासिल थी, तो क्लाइव को ये चीजें सुनाई, उनको पत्र भेजा गया। क्लाइव बोला अच्छा ऐसी बात है, ठीक है तो चलो मैं आता हूँ। तो ये घटना आप देखोगे बारह बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ से ये सत्रह सौ पैंसठ में जो इलाहाबाद की संधि होने का सबसे बड़ा रीजन जो था ना, क्लाइव को आने में वक्त लगा, क्योंकि उस समय प्लेन तो नहीं था ना, से अभी चलो फोन करते हैं और कल परसों होके लोग आ जाएंगे कहीं से भी, ठीक है। जहाज से आना पड़ता था, जहाज आने में महीनों का वक्त लेता था, ठीक है। तो काफी समय लगा क्लाइव को आने में। क्लाइव को काफी अधिक इन लोग से डील करने आता था, तो फिर क्लाइव ने मतलब इन लोगों के साथ संधि की। इस संधि को इलाहाबाद के संधि के नाम से जानते हैं।
पहली संधि जो थी बारह अगस्त को होती है, दूसरी संधि की बात करेंगे सोलह अगस्त से होती है, ठीक है। संधि में क्या था, तो संधि में आपको ध्यान में रखना छब्बीस लाख रुपए वार्षिक पेंशन देना था, किसको, ब्रिटिश को देना था, शाह आलम द्वितीय को। अब बोला से भाई साहब तुम अब दिल्ली छोड़ दो और तुम जो हो सो मतलब क्या हमारा पेंशन भोगी बन के रहो। तो अगर पूछा जाएगा ब्रिटिश का पेंशन भोगी बनने वाला पहला शासक की बात करेंगे तो शाह आलम द सेकेंड, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। उसके बाद क्या होती है, इलाहाबाद की संधि में ब्रिटिश को तीन चीजें मिल जाती, बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी अधिकार मतलब क्या हो जाता, मिल जाता है दीवानी अधिकार, डेट मीन्स लगान वसूली करने का अधिकार मिल जाता है, जो कि ब्रिटिश के लिए बहुत बड़ी चीज थी, ठीक है।
लगान और सर सिविल जस्टिस भी ना।
और सिविल जस्टिस की बात करेंगे, हाँ सिविल का जो भी वर्क रहता है ना, ठीक है, मतलब मेनली लगान वसूली, राजस्व का अधिकार जो था वो एडमिनिस्ट्रेशन तो चलाने के काम अभी भी मतलब क्या होगा, जो शासक जो होगा उसी के रहेगा, ठीक है। जो रेवेन्यू का मामला जो होता है वो मेनली किसके पास जाता है, ट्रांसफर टू मतलब ब्रिटिश एम्पायर, ब्रिटिश एम्पायर तो नहीं कहेंगे, ब्रिटिश कंपनी कहेंगे, ठीक है। और इसी के साथ बंगाल में क्या होता है, डायरकी की शुरुआत होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं द्वैत शासन प्रणाली। ये एक प्रणाली थी जिसमें दो तरह से सत्ता को चलाया जाता था और इस प्रणाली का देन जो है लियोनस कार्टियस को जाता है, ठीक है। तो द्वैत शासन का जनक की बात करें किसे बोलते हैं, लियोनस कार्टियस को बोलते हैं। एक पुस्तक लिखी गई थी कार्टियस के द्वारा डायरकी, वहां पे इस तरह का प्रशासन के बारे में जानकारी दी गई थी, ठीक है। तो क्लाइव के द्वारा सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना की गई। इसके तहत ध्यान में जो प्रशासनिक दायित्व जो था, प्रशासन कैसे चलेगा नहीं चलेगा, लोगों का कैसा ध्यान में रखेंगे, हॉस्पिटल की सुविधा कहाँ रहेगी नहीं रहेगी, ठीक है, सारा जो एडमिनिस्ट्रेशन का सारा जिम्मेदार जिम्मेवारी जो था किसको दिया गया, नवाब को सौंप दिया गया, ठीक है। तुम देखो तुमको क्या करना है, ठीक है। सेना का मामला, ठीक है, टैक्स का मामला किसके पास रह गया, तो ध्यान में रखना ये किसके पास,
ओ
देखो
हाँ ठीक है, तो बिल्कुल ठीक है, किसके पास रह गया, तो ये
नवाब के पास।
ब्रिटिश के पास, ठीक है, ध्यान रखना किसके पास, ब्रिटिश के पास रह गया। मतलब जो रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें नहीं था, इसमें क्या पैसा वसूलना था, सैन्य कार्य करने थे, तो ब्रिटिश अपने पास रखा, जिसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी था जनता का ध्यान रखना था, एडमिनिस्ट्रेशन का ध्यान रखना था, चीजों को सही करना था, वो चीजें किसके पास रही, तो वो चीजें जो थी आपके किसके पास रही, क्या नाम है इसका, नवाब के पास, ठीक है। द्वैत शासन के परिणाम स्वरूप सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में बंगाल और बिहार के क्षेत्र में भीषण अकाल पड़ा, ठीक है। ये काल जो है सत्रह सौ पैंसठ से लेकर सत्रह सौ बहत्तर तक का जो समय, इसको डाकू राज्य की संख्या दी गई है। कौन सा राज कहते हैं इसको, डाकू राज। किसने कहा इस काल को डाकू राज, मुझे उनका नाम याद नहीं आ रहा है, एक इतिहासकार ने
पीएम
एम पन्नी
इसको डाकू राज, के एम पनिक्कर ने कहा है ना, के एम पनिक्कर ने इस काल को डाकू राज्य की संज्ञा दी है, ठीक है, क्योंकि इसमें सत्रह सौ सत्तर में क्या होता है, भयंकर अकाल पड़ता है, ठीक है। तो एक अकाल के लिए कमीशन बनाई जाती है, वही बोलता है भाई साहब ऐसा करो गोलघर वगैरह बनाओ, तो आगे चल के आप देखोगे गोलघर भी बनेगा, ठीक है।
तो सत्रह सौ सत्तर में बाहर बंगाल और बिहार के क्षेत्र में भीषण अकाल पड़ा, पटना, भागलपुर, दरभंगा, पूर्णिया में अकाल का प्रकोप भयंकर था, ठीक है। और सत्रह सौ बहत्तर में इसी परिस्थिति में बंगाल के गवर्नर वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा द्वैत शासन को समाप्त कर दिया। तो वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का गवर्नर आपको कब बनेगा? सत्रह सौ बहत्तर में बनेगा और सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ पचासी तक रहता है ये, ठीक है, ध्यान में रखना। तो एक कंपनी के ध्यान में रखना, ये कंपनी के अधीन भी गवर्नर था और जब रेगुलेटिंग एक्ट आता है तो उसके बाद भी गवर्नर आता है, ठीक है। तो रेगुलेटिंग एक्ट आने से पहले भी और रेगुलेटिंग एक्ट आने के बाद भी ये गवर्नर के पद पे रहता है, ठीक है। तो लगाया गया क्लाइव के द्वारा द्वैत शासन को, समाप्त किसके द्वारा किया गया? तो समाप्त करने की बात करेंगे तो समाप्त जो है हेस्टिंग्स के द्वारा इसको समाप्त कर दिया गया, ठीक है।
Warren Hastings.
अगर पूछा जाएगा बंगाल का अंतिम नवाब कौन था तो मुबारक उद-दौला, ठीक है, ये नाम ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है। क्या नाम है? तो मुबारक उद-दौला की बात करेंगे तो बंगाल का लास्ट नवाब था, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान में रखना है सत्रह सौ छियासठ में पटना स्थित अंग्रेजी फैक्ट्री के मुख्य अधिकारी मिडल्टन को राजा धीरज नारायण और राजा सीताब राय के साथ प्रशासनिक मंडल का सदस्य बनाया गया था, ठीक है, ध्यान में रखना है। तो एक प्रशासनिक मंडली बना था बिहार को चलाने के लिए, तो उसमें कुछ लोग शामिल थे, ठीक है। तो सबसे पहले ब्रिटिश अधिकारी की बात करें, मुख्य अधिकारी, इसका नाम था मिडल्टन। क्या नाम था इसका? तो इसका नाम मिडल्टन था, ठीक है। साथ में कौन थे? तो ध्यान में धीरज नारायण और साथ में सीताब राय के साथ एक प्रशासनिक मंडली का सदस्य इसको बनाया गया था। अब बाद में धीरज नारायण को एक साल के बाद सड़सठ में हटा दिया जाता है, सीताब राय को कंपनी के द्वारा नायब दीवान बनाया गया, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान में रखना है। सत्रह सौ छियासठ में पटना स्थित फैक्ट्री के मुख्य अधिकारी मिडल्टन को राजा धीरज नारायण और सीताब राय के साथ एक प्रशासनिक मंडली का सदस्य बनाया गया था और एक साल के बाद धीरज नारायण को हटाकर सीताब राय को कंपनी का नायब दीवान बनाया जाता है, ठीक है। अब सत्रह सौ सत्तर में तो बिहार में अकाल पड़ा था, सत्रह सौ तिरासी में फिर से बिहार में अकाल पड़ा, ठीक है। तो सत्रह सौ सत्तर में पड़ा था, फिर मतलब कब पड़ा? तो सत्रह सौ तिरासी में बिहार में फिर से अकाल पड़ा। तो वहाँ पे जांच के जो अधिकारी जो थे, इसका क्या रीजन है, इसका क्या सुझाव हो सकता है, कैसे चीजों को सुधारा जा सकता है। तो जांच अधिकारी जॉन सोर, ठीक है, नाम काफी इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट अधिकारी है जॉन सोर, ध्यान में रखिएगा। उन्होंने एक अन्नानागार, ठीक है, ग्रेनरी जिसको कहते हैं, उसका सुझाव देता है। और सत्रह सौ चौरासी में पटना में ब्रिटिश इंजीनियर जिसका नाम था जॉन गास्टिन के द्वारा गोलघर का निर्माण किया गया, ठीक है। इस समय जो इस समय किसका था, तो इस समय शासन की बात करें कि गवर्नर कौन थे, तो कौन था, तो ध्यान में रखना है गवर्नर कौन था, तो हेस्टिंग्स ही गवर्नर था, ध्यान में रखना है, ठीक है।
Warren Hastings.
तो हेस्टिंग्स ही था। और जो ब्रिटिश इंजीनियर का नाम क्या था जिसने क्या किया था आपका ये गोलघर का निर्माण किया था, उसका नाम था जॉन गास्टिन, इसको ध्यान में रखना है।
John
बिहार में दो दो बार अकाल पड़ा, तिरासी में अकाल पड़ा, सत्रह सौ सत्तर में अकाल पड़ा, ठीक है। तो इस संक्षेप में कंपनी के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, इसको आप लोग ध्यान में रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट था। पटना हत्याकांड के दौरान, ठीक है, पटना का अधिकारी कौन था, ब्रिटिश अधिकारी, उसका नाम था एलिस। क्या नाम था उसका? एलिस था, ठीक है।
एलिस।
और जिस समय आप ध्यान में रखना है, यहाँ पे जो एक प्रशासनिक मंडल जो बनाया गया था उस समय ये अधिकारी मिडल्टन, मिडल्टन काफी वरिष्ठ अधिकारी था जो पटना का फैक्ट्री को संभालता था ये, ठीक है।
इस सारे प्रश्न को आपको ध्यान रखना। बिहार में अकाल सत्रह सत्रह सौ सत्तर में, सत्रह सौ तिरासी में, सेवनटीन हंड्रेड एटी थ्री में भी पड़ा था, सेवेंटी सेवेंटी में भी, ठीक है, सेवनटीन सेवेंटी में। और उसके बाद बात करेंगे जो गठजोड़ जो बनी थी त्रिगुट सेना का, ठीक है, उसमें मीर कासिम, नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय थे। और उधर से कौन थे तो ध्यान में रखेंगे हेक्टर मुनरो। उधर से कौन थे तो हेक्टर मुनरो थे, इसको आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है, काफी अधिक महत्वपूर्ण है, इसको आपको ध्यान में रखेंगे, भूलेंगे नहीं, ठीक है। और आगे के प्रश्नों को भी आज हम लोग देखेंगे, जैसे कि मैंने तीन टॉपिक दिया था, आज मैं तीनों टॉपिक आपको करवाऊंगा, ठीक है। दूसरा जो हमारा टॉपिक जो है सो जनजातीय विद्रोह का टॉपिक है, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे जनजातीय लोगों ने विद्रोह किया क्या, क्या इसके पीछे कारण रहे थे जिसकी वजह से जनजातीय लोगों को विद्रोह करना पड़ा। तो जनजातीय क्षेत्रों में अंग्रेजों के बढ़ते राजनीतिक, आर्थिक एवं धार्मिक हस्तक्षेप के कारण कई जनजातीय विद्रोह हुए, ठीक है। मतलब अंग्रेज जो थे अपने राजनीतिक तो आ, आ, क्या बोलते हैं हस्तक्षेप तो बढ़ा ही रहे थे, आर्थिक भी था और धार्मिक भी था। धार्मिक में वही था मिशनरी वगैरह का प्रचार वगैरह करना, उसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब बिहार की बात करेंगे तो डेट टाइम इसमें झारखंड भी इंक्लूड था, तो बहुत सारे यहाँ पर जनजातियों का निवास स्थान था, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। इन जनजातीय क्षेत्रों में अंग्रेजों ने हस्तक्षेप के कारण कई विद्रोह हुए, ठीक है, ध्यान में रखना है। तो कौन कौन सा विद्रोह था, सबसे पहले आप देखेंगे पहाड़िया विद्रोह, ठीक है, राजा का नाम ध्यान में रखिएगा, राजा जगन्नाथ थे, इसमें आपको ध्यान में रखना है। तिलका मांझी का विद्रोह ध्यान में रखना है, ये तिलका मांझी भागलपुर से थे, भागलपुर में जाएंगे तो तिलका मांझी पहले जनजातीय नेता है जिनको मतलब फांसी की सजा दी गई थी, ठीक है। तो पहले शहीद होने वाले जनजातीय नेता का अगर नाम पूछेगा तो क्या बताएंगे, तिलका मांझी। और भागलपुर के जो कलेक्टर जो था ना, उनको तीर से मार के उनका कहानी समाप्त कर दिए थे तिलका मांझी, ग्रेट पर्सनालिटी। तो भागलपुर में अभी भी जाएंगे तो इनके नाम से बहुत कुछ है, ठीक है। तमार विद्रोह था। चेरो की बात करेंगे तो मैंने बिहार में पढ़ाया था ना, चेरो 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 वंश के बारे में, ठीक है। तो उसका राजा जो था भूषण सिंह, इनको जब पद से हटा दिया गया था तो एक विद्रोह हुआ था। चेरो राजा को जब पद से बर्खास्त कर दिया गया था तो चेरो विद्रोह हुआ था, जिसका लीडर जो था भूषण सिंह थे, ठीक है। तो इसका नेता कभी कभी पूछा जाता है। हो विद्रोह ध्यान रखना सिंहभूम के क्षेत्र में हुआ था। कोल विद्रोह का नेता पूछा जाता है बुद्धो भगत, ठीक है। ये अठारह सौ, इसका साल भी पूछ लिया जाता है, अठारह सौ इकतीस बत्तीस में हुआ था, ठीक है। संथाल की बात करेंगे तो सिद्धू कानू चांद भैरव इनके नेता थे। संथालों के ऊपर ब्रिटिश का नीति जो थी बहुत अधिक खराब थी, ठीक है। ये लोग जो शराब वगैरह बनाते थे ना, उसमें पच्चीस पैसा कर लगा दिया था, पच्चीस पैसा टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। हालांकि शराब जो बनाते थे ये, इसको महुआ बोलते थे, ठीक है, अभी भी गांव में खूब मिलता है, ठीक है, आजकल तो मिल ही रहा है, ठीक है। तो ये लोग जो बनाते थे अपने प्रयोग के लिए बनाते थे, लेकिन क्या होता ब्रिटिश सरकार ने उसमें पच्चीस पैसा का कर लगा दिया था, जिसके वजह से ये लोग काफी अधिक नाराज थे। धार्मिक कारण ये था सर, अठारह सौ तेरह के एक्ट में आप देखोगे तो क्या था, जो ईसाई मिशनरी जो थे उनके भारत में प्रचार करने की अनुमति दे दी गई थी। राजनीतिक कारण की बात करेंगे तो बहुत सारा जो टैक्सेस वगैरह जो थे, जो प्रथा जो थी, तीन प्रकार के टैक्सेस थे ना भाई, राजस्व को लेकर ब्रिटिश सरकार की राजस्व कर की नीति, वो सब मतलब जंगल में भी एक्सटेंड किया जाता, जंगल को बड़े पैमाने पे काटा जा रहा था, इनके चरागाह वाला भूमि पे अधिकार कर लिया गया था, इनके जो पहले से खुटखुट्टी व्यवस्था वगैरह जो थी वो सब समाप्त कर दिया गया था। तो इस सबको लेकर मेनली विद्रोह हुआ। मुंडा विद्रोह की बात करेंगे तो आप छोटा नागपुर के क्षेत्र में होता है, ठीक है, इसका मेन सेंटर रांची के आसपास का इलाका था। बिरसा मुंडा की बात करेंगे, इसके प्रमुख नेता है। ताना भगत आंदोलन की बात करेंगे तो ध्यान में रखना ये जतरा भगत इसके नेता था, ये गांधीवादी था, ध्यान में रखना। पूछे ताना भगत आंदोलन जो था ना, ये बहुत हिंसक नहीं था, ये गांधीवादी मोमेंट था, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, गांधी जी के विचारों से प्रभावित था। अब हम कुछ विद्रोह के बारे में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले बिहार के सबसे प्रमुख विद्रोह में हम लोग, ठीक है, ध्यान में रखेंगे संथाल विद्रोह कहते हैं, ध्यान में रखेंगे इसको हूल के नाम से भी जाना जाता है। अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के तुरंत पहले ये हुआ था, ठीक है। ये विद्रोह भागलपुर से राजमहल तक के क्षेत्र में हुआ, जिसे दामन कोह के नाम से जानते थे। एक्चुअली में क्या था, यहाँ पर रेल लाइन बन रही थी, ठीक है, तो रेल लाइन जो बन रही थी ना, तो ये लोगों को पकड़ पकड़ के ले जाते थे, इनको जबरदस्ती काम करवाते थे, उनके एवज में इनको कुछ मिलता नहीं था, ठीक है। तो बेगारी की जो काम, बेगारी जो करवाया जाता था, ये भी इसका कारण था, ठीक है। जनजातीय शोषण के विरुद्ध ये प्रथम सशक्त जनजातीय विद्रोह था, ठीक है। इसने ब्रिटिश सरकार को पूरी तरीके से हिला के इसलिए रख दिया कि बंगाल का डेट टाइम का थर्टी परसेंट आर्मी की बात करेंगे ना, केवल संथाल विद्रोह को दबाने में लगा था, ठीक है। तो टोटल आर्मी का तीस परसेंट आर्मी जो था, मतलब तीस परसेंट सेना जो था टोटल ब्रिटिश फोर्स का, वो ये ये संथाल विद्रोह को दबाने में लगी हुई थी, ठीक है। डीकू बोलते थे बाहरी लोगों के, क्या बोलते थे, डीकू। डीकू का मतलब क्या होता है, तो वैसे लोग जो कि तंग करे, ठीक है, जो तंग करने वाले लोग जो होते हैं, परेशान करने वाले लोग जो होते थे, तो उनको डीकू बोलते थे। डीकू में केवल ब्रिटिश नहीं आते थे, डीकू में कौन कौन आते थे, तो ब्रिटिश के अलावे जो शाहूकार जो होते थे, जो जमींदार जो होते थे, सबके सब डीकू में आते थे, ठीक है। मतलब जिन जो कि इनके परिवार से जुड़ा हुआ नहीं थे, वो लोग आते थे, इनको परेशान करते थे, ठीक है। तो इस विद्रोह का कारण बाहरी लोगों का शोषण था। माझी व्यवस्था जो था एवं परहा पंचायत व्यवस्था, माझी व्यवस्था एवं परहा पंचायत व्यवस्था में परिवर्तन। ये माझी व्यवस्था, परहा पंचायत व्यवस्था, इनका लोकल एडमिनिस्ट्रेशन होता है, ठीक है। ये लोग खुद डिसाइड करते हैं, अगर आपस में लड़ाई झगड़ा वगैरह हो जाए तो सजा वगैरह भी सुनाने का काम यही करते हैं, ठीक है। किस प्रकार से एडमिनिस्ट्रेशन चलेगा उनका डिसाइड ये करते हैं। ब्रिटिश सरकार का मन था से भाई साहब जो एक्ट वगैरह जो ला रहे फालतू तो नहीं, तिरपन में एक्ट लाए है, उससे पहले हम लोग जो थे आ, जो भी एक्ट वगैरह जो इनका आता था उसके अनुसार से पूरे भारत के एडमिनिस्ट्रेशन को चलाना चाहते थे। ये लोग का मन था से नहीं भाई तुम जो लाओ से तुम अपना उधर हो, हमारा अपना सब कुछ हम उसके हिसाब से चलाएंगे, ठीक है। तो इस वजह से मतलब मतभेद हुआ। इस विद्रोह का जो नेतृत्व करने वाले तो चार भाइयों के द्वारा मेनली क्या होता है, विद्रोह शुरुआत होता है, जिसमें सिद्धू कानू चांद भैरव भाई थे, ठीक है। इनकी दो बहनें भी थी, फूलो और झालो जो थी बहनें भी थी। इन दोनों ने, इन्होंने क्या किया, गांव में इकट्ठा हुए और उन्होंने सो बोला से भाई साहब हमें जो है सो सपना आया, ठाकुर जी का सपना आया है, से अब जो है सो मतलब अपना राज स्थापित करना है, इनको मतलब क्या करना है, बाहर भगाना है। और खुद को इन्होंने मतलब ठाकुर जी का छोटा भाई बताया, ताकि लोग क्या हो, इकट्ठा हो सके। क्योंकि कारण जब परफेक्ट नहीं रहता ना तो आपको खुद को अपने दैवीय अवतार बताना पड़ता है। क्योंकि गांधी जी जैसे लीडर का मिल जाना तो उन्होंने कभी अपने आप को दैवीय अवतार नहीं बनाया, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग रीजन था, लोग उनके साथ जुड़ते गए। लेकिन आप सडन चाहते हो कोई रिवोल्ट हो और आपके पास कोई मजबूत कारण नहीं तो आपको धर्म का सहारा लेना पड़ता। तो बहुत सारे आदिवासी नेता अपने आप को एज ए गॉड प्रोटेक्ट करते थे, या फिर ये बताने की कोशिश करते थे I am the representative of God. तो इन्होंने भी अपने आप को मतलब उनका छोटा भाई कह लीजिए, मतलब ठाकुर जी का मैं छोटा भाई हूँ भाई हूँ, या फिर I am the representative God, ऐसा खुद करके लोगों को अपने तरफ जोड़ने का कोशिश किया। लगभग छह हजार लोगों के क्या किया, इकट्ठा कर लिया, ठीक। गांव का नाम था भगनाडी, ठीक है, गलत तो नहीं बता, हम भगनाडी, ठीक है। तो भगनाडी में क्या होता है, छह हजार संथालियों को क्या क्या इकट्ठा किया गया। और इस विद्रोह को दबाने के लिए क्या था, एक अधिकारी या जिसका बोलते हैं मेजर बारो, ठीक है। तो संथालों ने मेजर बारो को क्या किया, पराजित कर दिया, ठीक है। तो ब्रिटिश अधिकारी था मेजर बारो, मेजर बारो को पराजित कर दिया गया, ध्यान में रखेगा। संथालों ने उसको बहुत ही बुरी तरीके से ध्यान में रखा, पराजित किया, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और भी ध्यान में, एक दरोगा था जिसका नाम था I think Mahesh राय, ठीक है, बहुत ही अत्याचारी दरोगा था, वो संथालों के साथ बहुत बुरा करता था। तो महेश राय का भी इन्होंने कहानी समाप्त कर दिया, उसकी भी हत्या कर दी, ठीक है। बाद में देखा ये विद्रोह जो था काफी चरम पे मतलब पहुंच गया। तो उसके बाद मतलब जो बंगाल की जो सरकार जो थी इसको टेक इट वेरी सीरियसली, उन्होंने बहुत सीरियसली लिया और दो अधिकारी को भेजा गया इस विद्रोह को दबाने के लिए। बंगाल के थर्टी परसेंट फोर्स को लगा दिया गया इस विद्रोह को दबाने के लिए, क्योंकि इससे पहले जो भी विद्रोह होता था छोटा मोटा होता था, वो सशक्त नहीं था, लेकिन ये विद्रोह काफी सशक्त था। इसमें आप देखोगे कैप्टन अलेक्जेंडर, लेफ्टिनेंट थॉमसन को भेजा गया, ठीक है। सबसे पहले मेजर बारो को भेजा गया था, लेकिन मेजर बारो पराजित होते हैं, फिर अलेक्जेंडर और कैप्टन लेफ्टिनेंट थॉमसन, ठीक है। और अब जो संथाल जो थे किसी भी आधुनिक अस्त्र शस्त्र का प्रयोग नहीं कर रहे थे, वो अभी भी ईंट पत्थर और आप देखोगे तो धनुष तीर से ही मतलब लड़ रहे थे, ठीक है। और ब्रिटिश जब ये कैप्टन अलेक्जेंडर और लेफ्टिनेंट थॉमसन के नेतृत्व में जो ब्रिटिश सेना जो आती है वो मतलब विद्रोह को दबाने में उनको सफलता मिल जाती है, क्योंकि बहुत बड़ा फोर्स आया था, ठीक है, बहुत बड़ा फोर्स आया, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। विद्रोह तो असफल रहा, लेकिन इसके परिणाम निकलता है आगे चल के संथाल परगना एक्ट, ठीक है, संथाल परगना एक्ट का गठन किया गया, ध्यान में रखना है। और माझी व्यवस्था जो थी उनको मान्यता दिया गया। संथाल परगना जिसको सीपीटी कहते हैं, ये तारीख जरा चेक कर लेना, सीपीटी
सही है सर, अठारह सौ छिहत्तर ही है।
इसका, ठीक है। तो अठारह में संथाल परगना एक्ट आता है और उस क्षेत्र को ना संरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया जाता है, मतलब वहां पे किसी को भी आने जाने की अनुमति नहीं होती, ठीक है। उसी समय का संथाल परगना एक्ट जो अभी भी चालू है, अभी भी उन क्षेत्रों में जाकर आप चाहोगे, ठीक है, अभी भी उन जमीन वगैरह खरीद ले या फिर किसी भी तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलप कर दे तो आप नहीं कर सकते हो, ठीक है, ध्यान में रखना, आप अभी भी नहीं कर सकते हो। संथाल परगना एक्ट और छोटा नागपुर एक्ट, ठीक है, अब आएगा छोटा नागपुर एक्ट, मुंडा विद्रोह के बाद छोटा नागपुर एक्ट आता है उन्नीस सौ, ध्यान में रखना उन्नीस सौ आठ में आता है, ठीक है।
तो दोनों काफी अधिक क्या है, महत्वपूर्ण है और आदिवासी को काफी संरक्षित करने का दोनों एक्ट काम करता है, ठीक है। तो संथाल परगना एक्ट झारखंड जेपीएससी का फेवरेट चैप्टर होता है। आप जेपीएससी का तैयारी करोगे तो इस पे आपको मास्टर होना पड़ेगा। संथाल परगना एक्ट छोटा नागपुर एक्ट में इसके बहुत सारे एक्ट वगैरह है और याद करना पड़ता है किस प्रावधान में क्या क्या चीज दिया हुआ है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। सीपीटी की बात करेंगे, छोटा नागपुर टेंसी एक्ट या फिर संथाल परगना एक्ट, दोनों काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और यह सारी चीजें हो रही थी, बीसवीं शताब्दी में प्रवेश करने वाले थे, लेकिन उससे पहले उन्नीसवीं शताब्दी का एक विद्रोह और भी है जिसको मुंडा विद्रोह के नाम से जानते हैं, ठीक है। मुंडा जनजाति थी बिहार की अभी भी सबसे बड़ी जनजाति है, सॉरी झारखंड की आई थिंक। यह जनजाति विद्रोह का सबसे सशक्त जनजाति विद्रोह था, दो चरण में चलता है, ठीक है। संथाल विद्रोह का हुल के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। मुंडा को उलगुलान के नाम से जानते हैं, ठीक है, ध्यान में रखना है, कभी कभी पूछता है। तो जनजातीय विद्रोह में सबसे सशक्त जनजातीय विद्रोह यह भी था। विद्रोह की व्यापकता के कारण इसे क्या बोलते हैं, उलगुलान विद्रोह के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसमें भी क्या था, विद्रोह का कारण वही डीकू, डीकू का मतलब मैंने बता दिया बाहरी लोगों के द्वारा शोषण था। खुटकुट्टी व्यवस्था में क्या था, परिवर्तन किया गया। खुटकुट्टी क्या था, तो खुटकुट्टी व्यवस्था भूमि पर सामूहिक स्वामित्व की व्यवस्था थी। इनका मानना था भाई साहब भूमि क्या है, मेरा है, बचपन से मैं यहाँ पे जन्म लिया, मेरे माता थे, मेरे पिता थे, मेरे पेरेंट्स थे, ये तो ये भूमि मेरा है। लेकिन रातों रात जब ये सोकर उठते तो पता चलता से ब्रिटिश ने नया नया एक्ट ला के सारे भूमि पे मेरा अधिकार कर लिया। अब जहाँ पे मुझे खेती करने की अनुमति तो वहां पे खेती नहीं करने दे रहा है, ठीक है। हम जो थे कि सब जगह पे क्या करते, ट्रेवल करना, ट्रेवल घूमते रहते थे, जहां पर भी मन करता था खेती करते थे, कहीं पे घर बना के रखना शुरू करते। इन्होंने बोला से नहीं एक जगह पे रहो, ठीक है। हमारी जानवरें जो थी वो फील्ड्स में जाती थी, चरागाह में जाती थी, ध्यान में रखना, तो उन्होंने उस पर भी पाबंदी मतलब लगा दी। तो इन सारे चीजों की वजह से, हाँ दूसरी बात, चरागाह में मतलब जंगल के चारागाह में, ठीक है, अपने ही पशु को चढ़ाने के लिए उनपे चरागाह कर लगा दिया। अब इनको ये चीज समझ में नहीं आ रहा थी, जंगल तो आज से पहले मेरा था, ठीक है, अब जाके सडन इनका कैसे हो गया, ठीक है, मैं इनको पैसा क्यों दूं, ठीक है, ये खुद से क्वेश्चन कर रहे थे। उसके बाद इनका जो जीवन यापन का मेन साधन क्या था, जंगल से लकड़ी काटना, जंगल के जो रिसोर्सेज थे उनको गर्व करना, लेकिन सब जंगल में ब्रिटिश का अधिकार हो गया। तो इससे ये लोग काफी मतलब जो, जो थे तकलीफ में थे, और इसी को लेकर ध्यान में रखना है विद्रोह हुआ, ठीक है। खुटखुट्टी व्यवस्था वही था, सबसे पहले इनका जो सामूहिक व्यवस्था जो था, इनकी खेती वगैरह सारा चीज इसमें शामिल था, उसको समाप्त करके उसके जगह पे जमींदारी व्यवस्था को लागू कर दी गई, ठीक है। भूमि को जमींदारों को दे दी गई, और जमींदार जो थे अब इनसे क्या करेंगे, टैक्स वसूलेंगे। अब उसी भूमि का प्रयोग करना जो पहले फ्री था, जो कि इनका अपना था, अब उसके लिए उनको ध्यान में रखना है, अब इनको टैक्स देना पड़ता था। तो इस विद्रोह का जो नेता जो थे ध्यान रखें बिरसा मुंडा, जिनको पहले इनको ध्यान में रखना है क्रिश्चियन में तब्दील कर दिया गया। बिरसा मुंडा के नाम आई थिंक पीटर था, सबसे पहले इनको क्रिश्चियन में तब्दील कर दिया गया था।
कन्वर्टेड थे ये, लेकिन बाद में क्या होता है गुरु से मिलते हैं जिनका नाम था आनंद पांडे। जब आनंद, ये नाम काफी इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा इसको, ठीक है। आनंद पांडे जी से मिलते हैं, इनके गुरु का नाम था, तो इन्होंने वैष्णव धर्म में दीक्षा प्राप्त की। और फिर से मतलब वही था, फिर भी कोई एग्जैक्ट कारण नहीं था, अपने आप को सिंह बोंगा का अवतार बताया। और सिंह बोंगा जो था आदिवासियों का देवता है, काफी महत्वपूर्ण देवता माने जाते हैं सिंह बोंगा, एक्चुअली में माना जाता है विष्णु का अवतार है। और मुख्यतः ये जो थे एकेश्वरवादी थे, ये कहते थे आपको केवल सिंह बोंगा का ही पूजा करना है। एकेश्वरवादी ज्यादातर जो आदिवासी विद्रोह जो होगा ना, वो एकेश्वरवादी के रूप में मानेंगे, मतलब एक ईश्वर में विश्वास करेंगे, ठीक है। तो अपने आप को सिंह बोंगा का अवतार बताया। लोगों में ऐसा उस समय अफवाह हो गया था अगर ब्रिटिश सरकार अगर बिरसा मुंडा के ऊपर गोली चलाएगी तो गोली जो है फूल बन जाएगा और माला जैसा बन जाएगा, और बिरसा मुंडा जी के मतलब क्या हो जाएगा, माला के रूप में गोली मतलब जो है अपने आप तब्दील होकर उनके सर में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह की अफवाहें थी, ठीक है। तो लोग जो थे काफी अधिक थे, उनको तो पता था कुछ हो ही नहीं सकता है, बिरसा मुंडा तो भगवान के अवतार है, तो ऐसा लोगों में था। सभी लोगों ने खूब विद्रोह किया और इन्होंने एक ईश्वरवाद का उपदेश दिया, शुद्ध आ, मतलब आचरण की शुद्धता, आत्म सुधार, इस पे काम किया। कन्वर्जन अभी भी आप देखोगे झारखंड में जाएंगे तो आदिवासी इलाकों अभी भी मतलब काफी अधिक कन्वर्टेड लोग होते, खूब कन्वर्जन हो रहा था, इन्होंने इसको भी मतलब रुकवाया, ठीक है। और इस विद्रोह का प्रारंभ सामाजिक धार्मिक सुधार के रूप में हुआ, ठीक है। सामाजिक सुधार भी था, धार्मिक सुधार भी था। सामाजिक सुधार में इन्होंने बोला से शराब का सेवन नहीं करना है, नशा पान को त्याग देना है, ठीक है। धार्मिक सुधार में यह था कि इन्होंने बोला से मतलब धर्म को बदलना नहीं है, सिंह बोंगा को पूजा करना है, ईश्वर एक ईश्वर को मानना है, ये सारी चीजें इसमें हुई थी, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे बाद में क्या हुआ ना, इसका रूप जो था राजनीतिक हो गया, ठीक है। बहुत सारे विद्रोह आप भारत में देखोगे तो सामाजिक तौर पे हुआ था, जैसे कि से बात करोगे धार्मिक विद्रोह था, जैसे धार्मिक सुधार के लिए शुरू हुआ। जैसे मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, पटना बहाबी का, ठीक है, वो धार्मिक के तौर पे शुरू हुआ था, शुद्धि आंदोलन था, इस्लामिक इस्लामिक प्यूरिफिकेशन कहते हैं, लेकिन बाद में उसने राजनीतिक हो गया, भयंकर राजनीतिक हुआ जो ब्रिटिश सरकार वर्सेस बहाबी डायरेक्ट इन्वॉल्व हो गए, ठीक है।
वहाबी।
तो ये भी शुरू में सामाजिक और धार्मिक था, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, इसका राजनीतिकरण हुआ। और स्वतंत्र मुंडा राज्य की स्थापना के लिए बिरसा मुंडा के नेतृत्व में अंग्रेजों के विरुद्ध सबसे सशक्त विद्रोह की बात करेंगे तो 1899 में देखने को मिला, ठीक है। और कई स्थानों पर मतलब क्या हुआ, अंग्रेजों को हराया भी गया, ठीक है। और इसी के क्रम में क्या होता है, ध्यान में रखना है, एक जगह था जिसका नाम है चक्रधरपुर, ठीक है, याद कर सकते हो आप, चक्रधरपुर। बिरसा भगवान जो थे यहाँ पे भगवान कहते हैं एक्चुअली में झारखंड में, आदिवासी में इनको धरती आबा कहते हैं, ध्यान में रखेंगे, धरती आबा बिरसा भगवान कह के भी इनको पुकारा जाता है। 3 फरवरी उन्नीस सौ ईस्वी को बिरसा मुंडा को गिरफ्तार किया गया, चक्रधर चक्रधरपुर से गिरफ्तार किया गया गांव था। और 9 जून उन्नीस सौ ईस्वी को हैजा के कारण इनकी मृत्यु रांची के जेल में हो गई, ठीक है, ऐसा कहते हैं, लेकिन कहता है इनकी हत्या की गई थी, लेकिन सच्चाई क्या है, रिकॉर्ड में हैजा ही है, तो आप हैजा ही ध्यान में रखोगे। रांची के जेल में इनकी मृत्यु हो गई। रांची में एक जगह है ना, एल्फिस्टन, एल्फिस्टल पुल वगैरह है कोई आई थिंक, ठीक है, वहां पे पुल के नीचे इनको दफनाया हुआ है, ठीक है। एल्फिस्टन है कि एल्फिस्टल मुझे एक्चुअली में याद नहीं है कि डिस्टलरली है, ऐसे डिस्टरली या फिर एल्फिस्टन करके कुछ नाम है, दोनों में से कुछ नाम होगा। वहां पे पुल के नीचे इनको दफनाया गया है, ठीक है।
और ये विद्रोह का अगर बात करेंगे जैसे छोटा नागपुर में ये जो विद्रोह जो था, इस विद्रोह का सबसे बड़ा जो कारण जो था पता चल गया, इसका जो रिस्पॉन्स जो निकल कर, आउटकम जो निकल कर आया, तो खूंटी एवं गुमला को अनुमंडल बनाया गया, ठीक है, जो कि अभी भी अनुमंडल है। और छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम, जिसको सीपीटी कहते हैं, ठीक है, छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट कहते हैं, 1908 पारित हुआ, ठीक है। तो संथाल परगना एक्ट अठारह सौ छिहत्तर याद रखिएगा, उसको संथाल के विद्रोह का सबसे बड़ा वो कारण था। और मुंडा विद्रोह का सबसे बड़ा जो रिस्पॉन्स जो निकल कर आया उसको हम लोग क्या जानते हैं, तो छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम के तौर पे जानते हैं। सबसे अधिक महत्वपूर्ण था दोनों के दोनों, इससे प्रश्न पूछा भी जाता है। मुंडा विद्रोह, बिरसा मुंडा से संबंधित प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं, ठीक है। जन्म की बात करेंगे, बिरसा मुंडा का जन्म को जनजातीय गौरव दिवस के तौर पर मनाते हैं। जो तारीख की बात करेंगे, तारीख कौन सी जनजातीय गौरव दिवस का?
पंद्रह नवंबर।
पंद्रह नवंबर है। पंद्रह नवंबर को झारखंड राज्य का क्या हुआ, बिहार झारखंड का आपस में क्या हुआ था, बंटवारा भी हुआ था। तो दोनों है, झारखंड दिवस भी है, जनजातीय गौरव दिवस भी है, ठीक है। और बिरसा मुंडा का काफी सम्मान है, पता ही है, झारखंड में ज्यादातर चीज की बात करेंगे इन्हीं के नाम से आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये सब जो थे अठारह सौ सत्तावन के क्रांति से पहले होने वाले विद्रोह थे, इसको आपको ध्यान में रखना है। नहीं, ये तो बात का था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के क्रांति के पूर्व। अब हम आते हैं पूर्व में, ठीक है। पूर्व में बिहार में हुए प्रमुख विद्रोह फिर आंदोलन के बारे में हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं, आ, एक मिनट रुक जाइए, दूसरा।